मरने वाले इंसान को पहचान लेती हैं बिल्लियां चौकाने वाली सच्चाई दोस्तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें और अपने राय कमेट में देना बिल्कुल न भूलें दोस्तो कई सारे लोग हैं जो घर में बिल्लियां रखना पसंद करते हैं जब कि कुछ लोग इनसे दूरी बना कर रखते हैं क्योंकि लोगों का सोचना होता है कि बिल्लियों का घर में रहना असुभ होता है साथ ही कहा जाता है कि बिल्ली का घर की चार दिवारी में होना बुरी ताकतों को घर में बुलावा देने के समान होता है दोस्तों ये हमारे देश में ही नहीं बलकि बिदेशों में भी होता है यूरूप के लोग बिल्लियों को चुड़ायल का रूप मानते हैं कहा जाता है दोस्तों कि अगर आपकी वज़े से कोई बिल्ली मर जाती है तो इसका मतलब होता है कि आपने बुरी आत्मा को अपना दुस्मन बना लिया है इतना ही नहीं साथ में ये भी कहा जाता है कि एक डायन नो बार बिल्ली के रूप में जैन्म लेती है जबकि अगर मिस्र की बात करें तो वहाँ इनको सुब माना जाता है वहाँ माना जाता है कि बिल्ली एक परोपकारी सेरनी की पूरवज है दोस्तो जापान में बिल्लियों के लिए लोगों का मानना है कि अगर काली बिल्ली दिख जाए तो उनका दिन बहतरीन बीतेगा कहते हैं कि कोई बीमार बच्चा अगर काली बिल्ली को देख लेता है तो उसकी बीमारी जल्द ठीक हो जाती है इसके बाद अगर आयरलेंड की बात करें दोस्तो तो वहां कोई इंसान अगर काली बिल्ली को मार देता है तो उसे 17 साल दुरभाग का सामना करना पड़ता है वहीं माना जाता है दोस्तों कि अगर चान्मी रात को काली बिल्ली किसी का रास्ता कार जाती है तो जल्द ही उसकी मौत होने वाली होती है साथ ही अगर चान्दमी रात में दो बिल्लिया लडएं तो इसका मतलब होता है कि कोई अच्छी आत्मा बुरी आत्मा से आपकी रच्छा कर रही है तो दोस्तों बिल्लियों के बारे में ये फैक्ट आपको कैसे लगे बताना जरूर नीचे मुझे कमेंट में लाइक, सेर, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना तो मिलता हूं अगले और एक्साइटेट वीडियो में तब तक के लिए भाई और टेक एर